आज के वचन का नाम है प्रभु की मेज का रहस्य। उस टेबल का क्या रहस्य है जहां हम गैदर करते हैं। हम अध्याय छह में है यूहन्ना के वर्स 52 में। इस पर यहूदी आपस में यह कहकर वाद विवाद करने लगे, ये मनुष्य हमें अपना मांस खाने को कैसे दे सकता है? Yeshu ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूं, जब तक तुम मनुष्य के पुत्र का मांस ना खाओ और उसके लहू को ना पियो, तुम में जीवन नहीं। जो मेरा मांस खाता और मेरा लहू पीता है, अनंत जीवन उसका है, और मैं अंतिम दिन उसे जिला उठाऊंगा। मेरा मांस तो सच्चा भोजन है और मेरा लहू सच्चा पीने की वस्तु है। जो मेरा मांस खाता और मेरे लहू को पीता है, वो मुझ में बना रहता है और मैं उसमें। जिस प्रकार जीवित पिता ने मुझे भेजा और मैं पिता के कारण जीवित हूं, उसी प्रकार वह भी जो मुझे खाता है मेरे प्रकार जीवित रहेगा। यही वो रोटी है जो स्वर्ग से उतरी है, वैसे नहीं जो पूर्वजों ने खाई और मर गए। इस रोटी को जो खाता है वो सदा सर्वदा जीवित रहेगा। उसने ये बातें आराधनालय में उस समय कही जब वह कफरनहूम में शिक्षा देता था। आमेन। यह है प्रभु का वचन। इसमें लोग आपस में वाद विवाद करने लगे कि ये हमें अपना मांस कैसे खिला सकता है। और इस पर Yeshu ने कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि जो इस मांस को ना खाए और इस लहू को ना पिए, उसमें जीवन नहीं है। मेरा पहला सवाल, क्या हम जिस कल्चर में रहते हैं वो हमें प्रभावित करती है? बिल्कुल। इनफैक्ट आप जिस शहर में रहते हैं वो आपको प्रभावित करती है। जिस घर में पले बड़े वो आपको प्रभावित करता है। जैसे आपके दोस्त संगति रही, जीवन भर जैसा आचरण रहा, जो आपने पढ़ा लिखा सीखा, वो आपके जीवन को, आपके आचरण को प्रभावित करता है। लेकिन हम जिस कल्चर में रहते हैं वो कल्चर बहुत प्रभावित करती है। और मैं प्रभु के लोगों को समझाना चाहता हूं, विश्वासी लोगों का एक ही कल्चर है, पवित्रता। एक ही कल्चर है, राज्य का कल्चर। आमीन। मैं इस सीरीज में बार बार एक बात समझाना चाहता हूं, अगर आपको प्रभु का चेला बनना है, अगर आपने अपना जीवन प्रभु Yeshu मसीह को दिया है और आप उसका अनुसरण करना चाहते हैं, तो आपको उसकी बातों का सम्मान करना होगा।
आप बोलेंगे उस चर्च में तो ऐसा होता है, होने दो। तुम बोलोगे वहां भी तो लोग वैसे, उनका तो चल जाता है, चलने दो। हमको डिसाइड करना है कि हम कल्चर के अनुसार जिएंगे कि हम परमेश्वर के वचन के अनुसार जिएंगे। और वो विश्वास को कोई फायदा नहीं है जो हमारे कार्यों में दिखे नहीं। आमीन। तो हमको सवाल करना है, क्या हम वर्ल्ड को अपने ऊपर अफेक्ट करने दे रहे हैं? क्या हम वर्ल्डली सिस्टम को अपने ऊपर अफेक्ट करने देते हैं? कि हम अलाउ करते हैं कि परमेश्वर का वचन हमारे लाइफ को मिनिस्टर करे, आमीन, हमको प्रभावित करे। तो विश्वासी किसको बोलते हैं आज हमको उसको समझना है। विश्वासी जीवन कैसा होना चाहिए हमको उसको समझना है। और वो कौन सी टेबल है जिस टेबल में विश्वासी एकता के साथ जुड़ते हैं? प्रभु Yeshu कहते हैं तुम में जीवन नहीं है अगर तुम इस रोटी से नहीं खाते और इस लहू से नहीं पीते। सिंबल्स पावरफुल बन जाते कई बार जिस चीज को वो दर्शाते, प्रतीक कई बार बहुत सामर्थ्य रूप से किसी चीज का मतलब सिखाते। आई मीन, खाने के लिए क्या चाहिए? रोटी। फिर ये समझ में आता है रोटी के बिना जीना मुश्किल है। आमीन। और दूसरा प्रिंसिपल क्या है कि आदमी का जो जीवन है वो लहू में, लाइफ ब्लड में है। आमीन। और लाइफ ब्रेड में है। खून जो हमारे अंदर बहता है वो प्रतीक है कि हमारे अंदर जीवन है, और रोटी जो हम खाते हैं वो हमको जिंदा रखती है। आमीन। यहां तक समझे सब? तो ये पूरा जो वाद विवाद था ये चालू कैसे हुआ? क्योंकि यहूदी लोग ने ये देखा था कि 40 साल परमेश्वर ने इजरायलियों को मन्ना स्वर्ग से गिरा के खिलाया, और अभी Yeshu से पूछे तू भी हमें ऐसे उसने मन्ना खिलाया था, आप क्या चिन्ह दोगे? जबकि अभी Yeshu ने 5000 लोगों को रोटी खिलाई थी। तो अब प्रभु उसी चिन्ह को इस्तेमाल करके पहले उनको समझा रहे हैं कि स्वर्ग से जो रोटी आई है वो मैं हूं। तुम मन्ना खा के मर सकते हो, लेकिन जो ये रोटी खाएगा वो कभी नहीं मरेगा। उसी औरत की तरह जिस औरत को प्रभु ने कहा था अगर तुम जानती तो तुम मुझसे मांगती और मैं तुमको इस अनंत जीवन का पानी देता। अब बोलेंगे Yeshu वो पानी है, हाँ Yeshu पानी ले ले, लिटरल सेंस में नहीं, एक सिंबल है कि जैसे पानी पी के आदमी की प्यास बुझ जाती है, Yeshu वो जीवन का जल है जिससे हमेशा के लिए प्यास बुझ जाती है। आमीन। जैसे रोटी खा के आदमी जीवित रहता, लहू के कारण जीवित रहता है, Yeshu कहते हैं जो मेरे मांस को खाता है और मेरे लहू को पीता है वो जिंदा रहेगा, उसमें जीवन है, उसके बिना तुम में जीवन नहीं है। और मैं आज उस फर्क को समझाऊंगा। तो यहाँ वो रोटी और लहू लिटरल नहीं है, मतलब जब हम प्रभु मेज में शामिल होंगे और हम हाथ में वो रोटी और वो कटोरा लेंगे, इसका मतलब ये नहीं कि सही में प्रभु Yeshu का लहू हमने फिर से एक बार उनका हत्या कर दी और उनको मार के उनका हम लहू और मांस खा रहे, नहीं, बट ये पावरफुल सिंबल है। और आज के विश्वासियों में 2000 साल पहले के विश्वासियों में बहुत फर्क है। उनके लिए ये सिंबल एक पावरफुल ट्रुथ था कि मेरे कारण कोई क्रूस पर मरा है।
और एक मेज थी जहां सारे विश्वासी आकर इकट्ठा थे, वो एक थे वहां। आमीन। एक लाइफ है जो आदमी बोलता है हम बिलीव करते हैं। जैसे हम जब आराधना कर रहे थे, क्या बोला, आप परमेश्वर से प्रेम कर ही नहीं सकते अगर उसने आपसे प्रेम नहीं किया तो। परमेश्वर को समाज सेवा नहीं मांग रहे। हमारा प्रेम एक प्रेम का रिस्पॉन्स है। हमने उसके प्रेम को चखा, हम जानते हैं उद्धार का मतलब क्या होता है, हमने उस अनुग्रह को चखा है। लव ये रिस्पॉन्स है क्योंकि उसका प्रेम ही हमको सिखाता है एक्चुअल में प्रेम क्या होता है। तो आज के विश्वासी बहुत अलग टाइप के हैं। क्यों? आप इस चर्च में पसंद नहीं आएगा, आप दूसरे में चले जाओगे। लेकिन अगर सत्य प्रचार होता है तो आप वो भी छोड़ के चले जाओगे। जो नाम भर के विश्वासी उनके लिए बहुत से ऐसे चर्च है जो उनको कंफर्टेबल रख सकते हैं, जहां निरंतर वो पांच हजार बीस हजार इकट्ठा होकर वो रोटी मछली खा सकते हैं। बट इमीडिएटली वचन की शिक्षा, प्रभु के पीछे चलने का कॉस्ट, डिसाइपलशिप के मैटर, ओबीडियंस के मैटर प्रीच होते हैं, लोग छट जाते हैं। तो प्रभु के पीछे भी कोई बचा नहीं ना। और प्रभु अपने चेलों से पूछते तुम भी चले जाओगे? तो चेले बोलते हैं आपको छोड़ के हम कहाँ जाए, जीवन के वचन किसके पास है? आमीन। एक मिस्ट्री है ना, उस दिन बीस हजार लोग इकट्ठा हुए और बीस हजार लोग स्कैटर भी हो गए। क्यों? क्योंकि बहुत से ऐसे चर्च है जहां आप कंफर्टेबल रह सकते हैं। और आज इन, इन विषयों के बारे में बात करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आज हम उस टेबल के बारे में समझेंगे जो टेबल और उस टेबल पे पड़ी रोटी और जो कटोरा, वो खाली एक प्रतीक नहीं था, वो कितना पावरफुल रिप्रेजेंटेशन था उस ट्रुथ का जिसको वो चेले जानते थे। उनकी लाइफ उस टेबल के अराउंड थी, उनकी लाइफ उस चर्च के अराउंड थी। आज हमको दुकान खोलनी है, ये करना है, वो करना है, बट चेले जब मिलते थे उनकी लाइफ उस चीज के अराउंड रिवॉल्व करती थी। और वो हाथ में रोटी और वो लहू, क्या पावरफुल सिंबल था उनकी लाइफ में कि एक मेज है जहां सारे विश्वासी इकट्ठा हैं। आज कम्युनियन किसी चर्च में साल में एक बार, कहीं महीने में एक बार, और लोग उस दिन ऐसे इकट्ठा होते हैं जैसे लंगर है उस दिन, जहां खाना होता है वहां पर ज्यादा लोग इकट्ठा होते हैं। ये, ये रोटी और मछली वाले लोग हैं। बट विश्वासी जब मिलते थे उस मेज पे इकट्ठा होते थे, उस रोटी को तोड़ते थे, उस कटोरे से पीते थे। और इस, इसका मतलब क्या है कि Yeshu का शरीर और लहू खाने वाला, उसमें जीवन है। जैसे मैं पिता के अनुसार जीता हूं, पिता के द्वारा जीता हूं, वैसे ही जो मुझे खाता है और मुझे पीता है वो मेरे द्वारा जीता है। और जो इस रोटी से खाएगा वो हमेशा के लिए जिएगा। और फिर पूछते हैं, वो आपस में कुड़कुड़ाने लगे, भला ये अपना शरीर हमें कैसे खिला सकता है? तो प्रभु कहता है जब तक तुम इससे नहीं खाओगे तुम में जीवन नहीं है। मैं सब बोला तुम में जीवन नहीं है। अब इसका मतलब समझाता हूं, उसमें जीवन है। अब इन हिम वॉज लाइफ, तो इसका था होगा, उसमें जीवन था और वो जीवन मनुष्यों की ज्योति थी। सो जीसस में एक लाइफ है। मैं सब बोला Yeshu में जीवन है, तो बोलोगे कि हम में नहीं है, तुम में भी है, लेकिन वो जीवन नहीं है जो Yeshu में है। और इन जीवनों के फर्क को समझना है। आमीन। परमेश्वर ने जब आदम में श्वास फूकी, उसमें उसको जीवन दिया, लेकिन उसको वो जीवन नहीं था जो परमेश्वर के अंदर है, उसको एक मनुष्य का जीवन दिया। आमीन। जो तुम जियोगे। अगर आदम सही चुनाव करता तो आदम हमेशा के लिए जीता, उसमें वो जीवन आ जाता जो परमेश्वर देना चाहता है। लेकिन आदम ने पाप किया और आदम का जो जीवन था वो उसके मरना तय था। चोर चुराने आता है, हत्या करने आता है, चोर मारने चुराने हत्या करने आता है, लेकिन Yeshu आया कि जीवन दे। अब ये जीवन अलग जीवन है।
और बहुतायत का दे। आमीन। तो लूका आठ के चौदह में हम जाएंगे और जीवन को समझने की कोशिश करेंगे। जो बीज कटीली झाड़ियों में गिरा, यह तो वो है जिन्होंने वचन सुना और जैसे वे आगे बढ़ते हैं और वे चिंताओं, धन और जीवन के सुख विलास में फंस जाते हैं और परिपक्वता के लिए कोई फल नहीं लाते। तो जो बीज कांटों पर गिरा है, ये वो विश्वासी हैं जिनमें बीज गया है। हमने इस बारे में पूरा प्रचार किया, राइट? तो ये कांटों में गिरा और क्या जीवन की चिंता, तो यहां जो जीवन शब्द है ये वो शब्द नहीं है जो जीवन का प्रभु ने दिया। अब इंग्लिश में सारे शब्द लाइफ है, हिंदी में सारे शब्द जीवन है, लेकिन यूनानी में सारे शब्द एक नहीं है। ये वर्ड है बायोस, यहां से वर्ड आता है बायोलॉजी। बायोलॉजी पढ़ते हैं ना, मनुष्य के शरीर के अंदर क्या है, life process one, life process two, life का प्रोसेस क्या है, क्या चीज है जो ये जीवन के ढांचे को बना के रखता है जिससे जीवन चलता है। सो यहां जो शब्द है लूका आठ चौदह में, ये शब्द है बायोस। और मैं चाहता हूं अपने नोट्स में जरूर इन वर्ड्स को लिखे, because Hindi में तीनों शब्द जीवन है, इंग्लिश में सारे शब्द लाइफ है। इन हिम वॉज लाइफ, उसमें जीवन था, लेकिन ये बायोस नहीं था। तो जो लोग खा पी रहे हैं, सुख विलास में जी रहे हैं, तुम बोलोगे उनका क्या जीवन है? उनके पास जीवन है, लेकिन बायोस है। ये कौन सा जीवन है? ये वही जीवन है जब लोग प्रभु को जीवन देते हैं और बीज जाता है उनके अंदर, तो जीवन की चिंता है। मतलब इस शरीर में जो हम सुख विलास करते हैं उसकी चिंता है। मेरा खाना पीना कैसे चले, मेरी मेरी रोजी रोटी कैसे चलेगी, वो चिंता। मतलब अभी जो हम शरीर में है, मेरी रोजी रोटी, मेरा घर कैसे चलेगा, ये बायोलॉजिकल लाइफ की चिंता। ये जो हम फिजिकल बॉडी में रह रहे हैं उसकी चिंता है। ये कौन सी, जो हमारे डीएनए, हमारे अंदर जो डीएनए है उससे एनर्जी ट्रांसमिट होती है, उससे ऊर्जा निकलती है जो पूरे शरीर में जाती है, और फिर जो शरीर के सारे अंग है, जो सारी एक्टिविटी है, ये उसी ऊर्जा से होती है। इसके लिए शब्द है बायोस। वो जीवन बायोस नहीं है, ये बायोस की बात नहीं हो रही। जो मेरा शरीर खाएगा, लहू पिएगा, ये बायोस की बात नहीं हो रही, वो वो अलग जीवन है। ये बायोस है कौन सा? जब लोगों को रोजी रोटी की चिंता होती है, घर की, सुख विलास की, खाने पीने की चिंता। इसी चिंताओं के कारण बहुत से लोग फलदायक नहीं होते ना। हिंदी और इंग्लिश में एक ही वर्ड है जीवन, जैसे हमने स्कूल ऑफ Faith की क्लास में सीखा, हेल के लिए एक ही वर्ड है, hell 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 hell. लेकिन हेडिस है, गेहना है, टार्टरस है, बहुत सारे शब्द है। यूनानी में बहुत अलग अलग शब्द है। और क्या होता है ना, कई बार कहानी अनुवाद में खो जाती है। आगे जब हम कुछ मुद्दों पर मनन करेंगे, आप देखेंगे सिर्फ अनुवाद चीजों को कितना फर्क कर देता है। और जो आम आदमी पढ़ता है, वो जब जीवन पढ़ रहा है तो, तो बोलेगा मेरे अंदर जीवन है। ये कौन सा जीवन है जो प्रभु Yeshu बोल रहे हैं? ये बायस नहीं है, ये ये भोग विलास की चिंता, मेरा जीवन, रोजी रोटी की चिंता, मेरा घर कैसे चलेगा उसकी चिंता की, वो वो जो जो शरीर को बना के रखता है उस पावर की बात नहीं कर रहे। वो तो हमारे डीएनए में, वो तो परमेश्वर ने जब आदम में श्वास फूकी उसी समय आ गए थे उसमें। ये जीवन जब आदमी मरेगा, ये जीवन खत्म हो जाएगा। तो ये वर्ड है बायोस, ये वो जीवन नहीं है। दूसरा वर्ड हम आते मत्ती सोलह पच्चीस में, मैं चौबीस से पढ़ता हूं, चौबीस और पच्चीस। तब Yeshu ने अपने चेलों से कहा, यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आप का इनकार करे और अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे चले, क्योंकि जो कोई अपने प्राण बचाना चाहे वो उसे खोएगा, और जो मेरे लिए अपने प्राण खोएगा वो उसे पाएगा। ओके, अब यहां प्राण है तो जब आप इंग्लिश बाइबल पढ़ेंगे वो सोल नहीं होगा, कई बार उसमें लाइफ लिखा होगा, या हिंदी में अनुवाद किया प्राण, लेकिन इसको ऐसे ना, जो अपना जीवन बचाना चाहेगा, इसमें कई ट्रांसलेशन में ऐसे भी लिखा है ना, जो अपना जीवन बचाना चाहेगा वो उसको खो देगा, और जो अपना जीवन खोएगा वो उसको पा लेगा, राइट। अब इस ट्रांसलेशन में जिससे मैंने पढ़ा उसमें प्राण लिखा है, बट अगेन हिंदी में अगर आम अनुवाद हो तो यहां भी शब्द जीवन है, कितने लोग समझ रहे हैं। लेकिन ये जीवन बायोस नहीं है, ये जीवन वो जीवन नहीं है जो प्रभु Yeshu दे रहे हैं, ये है सूखे, जैसे सूखे जीवन है कई लोग के, वैसे सूखे, याद रहेगा सूखे, P S U C H E, but इसका इसका प्रोनाउंसिएशन के सूखे। जो अपने जीवन बचाना चाहेगा वो उसको खो देगा। अब यहां प्रभु Yeshu जिस जीवन की बात कर रहे वो क्या मतलब, हमारे सोल की, हमारे प्राणों की, हमारे प्राण जहां हमारे सारी भावनाएं कैद हैं, हमारी सोच, हमारी इच्छा शक्ति, हमारे निर्णय लेने का सामर्थ्य, हम कैसे सोचते हैं वो चीज। क्योंकि जब आदमी अपने जीवन को खोएगा तो उसकी जो लाइफ इस बॉडी में है वो लाइफ चली जाएगी। तो ये दूसरा शब्द है सूखे, याद रहेगा सूखे। पहला शब्द है बायोस, बायोस मतलब रोजी रोटी की चिंता, जीवन की चिंता। सूखे, यहां जब प्रभु बोले जो अपने जीवन बचाना चाहेगा वो उसको खो देगा। ये क्या है? ये है साइकोलॉजिकल लाइफ, जहां से हम लोग का वर्ड आता है साइकोलॉजी, स्टडीज आती है साइकोलॉजी। लोग बोले ये कौन है? ये साइको है, इसको किसके पास भेजेंगे? साइकोलॉजिस्ट के पास। ये साइको, इसका मस्तिष्क ठीक से काम नहीं कर रहा, राइट। और फिर लोग साइकोलॉजिस्ट के पास भेजते, साइकोलॉजिस्ट क्या करता है? उसको और साइको बना देता है। आदमी का साइकी Yeshu ही ठीक कर सकते हैं। तो पहली लाइफ जो जीवन की चिंता, अगेन वर्ड जीवन है, वो बायोस। दूसरी लाइफ जो अगेन जीवन की चिंता है, वो वर्ड है सूखे, बट उसमें जीवन था, वो जीवन मनुष्य की ज्योति था। ये कौन सा वर्ड है? जोई, Z O E, जोई। ये क्या है? अनंत जीवन। हम जब पैदा होते हैं हमारे अंदर बायोस होता है, सूखे होता है, मतलब हमारे प्राण होते हैं, हमारे शरीर में जीवन होता है, लेकिन जोई नहीं होता। और बिना जोई के, बिना उस जीवन के जो मसीह Yeshu देते, आदमी जिंदा होके भी मरा हुआ है, आदमी जिंदा होके भी मरा हुआ है। इसलिए तो नया जीवन का मतलब ही होता है वो जोई लाइफ, वो परमेश्वर का जीवन हमें आ जाता है। आमीन। चोर चुराने, मारने और हत्या करने आता है, लेकिन प्रभु Yeshu जोई देने आए, जीवन देने आए। अब मैं फिर से बोल रहा हूँ, एक ही शब्द है, राइट? हिंदी और इंग्लिश में एक ही वर्ड है, लाइफ और जीवन, बट इसका असली अनुवाद पूरे मतलब बदल देता है। देखो, तुम 1980 में विश्वासी थे, इससे किसी को फर्क नहीं पड़ता। तुम 1975 में क्या किए, तुम पांच साल पहले, कल तुमने क्या किया, इससे फर्क नहीं पड़ता। तुम आज यदि उसमें हो, यही मैटर करता है। किसी को तुम्हारे विश्वास की महान कहानियां नहीं सुननी यदि आज तुम विश्वास में नहीं हो तो। जो विश्वास में है वो प्रतिदिन उसके साथ चलता है। आमीन। बिना जोई के जीवित आदमी भी मरा हुआ है। तुम बोलोगे वो तो खा पी रहा है।
बड़ा आनंदित है, उसके पास तो भोग विलास की सारी सामग्री है, लेकिन वो मरा हुआ है। तो बोलो तो मैं इतना दुखी हूं, परिस्थितियों से जा रहा हूं, उस व्यक्ति को देखो उसका जीवन कितना, वो कितना खुश है, वो मरा हुआ है। उसमें बायोस है, उसमें सूखे है, लेकिन उसमें जोई नहीं है। वचन कहता है उसमें जीवन था और वो जीवन मनुष्य की ज्योति था। इसलिए जब विश्वासी मरता है वो मरता नहीं, वो सोता है। Yeshu ने अपने प्राण दिए ना, मतलब अपनी लाइफ दी। कौन सी लाइफ दी? बायोस और सूखे, बट जोई से वो वापस खड़े हो गए। आमीन। उस जीवन के कारण जो पिता की ओर से वो खड़े हुए। तो ये जोई लाइफ है, ये जिसमें अनंत जीवन है, जिसमें वो जीवन है जो परमेश्वर की ओर से, Yeshu की ओर से आता है। जब ये जीवन होता है, आदमी मरने से डरना बंद कर देता है। जीकर चैन नहीं आया तो कहते हैं मर जाएंगे, मरकर भी चैन नहीं आया तो कहां जाएंगे? ये वो जीवन है जो हमको परमेश्वर की मूरत में बदल देता है। ये वो जीवन है जिससे आदमी के भले ही प्राण चले जाए लेकिन वो मरता नहीं है, वो जिंदा रहता है। ये वो जीवन है जो परमेश्वर का जीवन है, जो सामर्थ्य जीवन है, जो हमको परमेश्वर के प्रेम से भर देता है। आमीन। ये वो जीवन है जिससे हम प्यार करना सीखते हैं। ये वो जीवन है जो परमेश्वर देना चाहते हैं, जिसके लिए मसीह Yeshu को लाया है। ये वो जीवन है जो मेरा मांस खाता है, मेरा लहू पीता है, उसमें वो जीवन है। उसके बिना आदमी जीवित नहीं है। जब हम उस रोटी और दाख रस को, ये सही में उसका शरीर लहू नहीं है, तो फिर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब Yeshu के बलिदान के द्वारा जो जीवन हमारे लिए मुहैया कराया गया है, हम उसी जीवन से जीवन लेते हैं। आमीन। और हम जब उस टेबल में इकट्ठा होते हैं, ये एक बहुत सामर्थ्य प्रतीक है हमारे सामने कि यही वो जीवन है जो हमको जीवन देता है। आमीन। जैसे ये मरकर उठा, वैसे हम भी मरकर उठेंगे। जैसे ये महिमा में, वैसे हम भी महिमा में जाएंगे। आमीन। सो Yeshu ने अपने उस क्रूस पर अपने बलिदान के द्वारा हमारे लिए क्या क्षमा दी। आमीन। ये वो रोटी है जो स्वर्ग से उतरी, ये वो रोटी है जिसको कोई खाता है तो वो तृप्त हो जाता है, उसकी भूख मिट जाती है। तो फिर क्वेश्चन है मेरा, जीसस पे Faith का मतलब क्या होता है? मतलब मैं अपने जीवन के लिए Yeshu मसीह की उस मृत्यु, उसके उन कामों, उस व्यक्ति पर अपना भरोसा डाल दिया है, उस जीवन से अब मेरा जीवन चल रहा है। आमीन। और उसका प्रमाण है मेरा वर्तमान रिश्ता प्रभु Yeshu के साथ। हमने परसों मीटिंग में हम रो के गिर गए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये सूखे सूखे इमोशनल लाइफ में तुम्हारे जो इफेक्ट पड़ता है उसका कोई फर्क नहीं है। रियल में जो अंदर जो लाइफ है, आमीन, उसका, उसका इंपैक्ट क्या है। अब आज से 2000 साल पहले अगर किसी के अंदर जोई है तो वो टेबल पे है। तुम इस चर्च उस चर्च से हम लोगों को मतलब नहीं है, कोई चर्च तुमको बचा नहीं सकता। Light of the world assembly में कोई बचाने की क्षमता नहीं है। क्षमता परमेश्वर के वचन में, उस मसीह Yeshu में, जो असली जीवन की रोटी है। आमीन। हम कैसे कम्युनिटी में पार्टेक करते हैं, हम चर्च में कैसे इकट्ठा होते हैं, हम परमेश्वर की चीजों को कैसे देखते हैं, ये ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। 2000 साल पहले लोगों के लिए उसका मतलब क्या था? उस, वो सारी चीजें का एक फोकल पॉइंट था। वो जब उस मेज के अराउंड आते, राइट, यहां विश्वासी इकट्ठा है, यहां विश्वासी एक है, एक मन है, यही जीवन है, यही वो जीवन है। अब वो लिटरली फ्लेश और ब्लड नहीं है, लेकिन ये बहुत पावरफुल सिंबल, मैं सब बोलो सिंबल। आप जानते हो पुराने विधान में लोगों ने बगावत की, परमेश्वर ने सांप बेच के लोगों को कटवा दिया, ये लोग मरने लगे। अब ये मूसा को बोले हमको बचाओ, मूसा प्रार्थना करता है, परमेश्वर बोलते हैं एक ब्रॉन्ज का स्नेक एक लकड़ी पर चढ़ा दो, पोल पर खड़ा कर दो, और जो सांप को देखेगा वो बच जाएगा। तो वो सांप किसका प्रतीक है? प्रभु Yeshu का। तो क्या सही में प्रभु Yeshu सांप है? नहीं, प्रतीक है कि सारे सांप के डसे हुए लोग मरेंगे नहीं, उसको देखने से प्रतीक है। जब वो औरत बोलती मैं Yeshu का कपड़ा भर भी छू लूं, तो तुम क्या कोई भी कपड़ा पकड़ लोगे, उसमें भैया क्या पावर है? हीलिंग का पावर है? नहीं। बट उसके लिए वो कपड़ा ही उस समय कितना पावरफुल एक प्रतीक था कि मैं इसको मात्र छू लूं। Yeshu कपड़ा तो नहीं है ना, और हम जो रोटी और लहू खा रहे वो Yeshu तो नहीं है, लेकिन वो कितना पावरफुल सिंबल है कि मेरी लाइफ इस लाइफ से फ्लो कर रही है। ये जोई उसकी सैक्रिफिशियल डेथ के कारण मेरे लाइफ में आया। आमीन। मेरे बायोस और सूके में ये जोई एडेड है प्रभु Yeshu के कारण, क्योंकि उसमें जीवन था, वो जीवन मनुष्य की ज्योति था। आमीन। जो इस शरीर से खाएगा और इस, इस लहू को पिएगा वो कभी मरेगा नहीं। तो तुम बोलोगे लिटरल नहीं है, इसीलिए हम प्रभु की मेज में शामिल नहीं होते, इसीलिए हमने बैप्टिज्म नहीं लिया, क्योंकि ये सब तो लिटरल है। नहीं, ये सारे सिंबल्स का पावरफुल मीनिंग है। ये सारे सिंबल कुछ रिप्रेजेंट करते हैं। बैप्टिज्म एक पावरफुल सिंबल है कि तुम्हारे पाप धुल गए हैं। एक पावरफुल सिंबल है कि तुम मसीह Yeshu के साथ तुम्हारा जीवन जुड़ गया। एक पावरफुल सिंबल है कि जैसे वो मर गया तुम भी पाप के लिए मर गए। एक पावरफुल सिंबल है जैसे वो सामर्थ से उठा है तुम भी सामर्थ से नया जीवन जियोगे। वो सिंबल अपने आप में इतना पावरफुल है कि तुम्हारा लाइफ अब यूनाइटेड है मसीह Yeshu के साथ। तुम बोले ये तो खाली सिंबल है, पर हमारे लिए मतलब नहीं रखता। मैं वही चाहता हूं, कल्चर का इतना अफेक्ट है हमारे ऊपर, झूठे गॉस्पेल का इतना इफेक्ट है हमारे ऊपर, लोगों को इकट्ठा करने के लिए जो हमने लोगों के मनुष्य के तरीकों को देखा है, जिससे हम सबको खुश करना चाहते हैं, राइट? कि भाई कोई भी एक जन अब यहां चर्च में है, तुम पाप में जी रहे हो, तुम्हारा प्रभु में मन नहीं लगता, मेरे ऊपर कोई भार नहीं है तुमको यह बताना कि तुम, तुम स्वर्ग जाओगे। मेरे ऊपर इतना भार नहीं है कि मैं तुमको बहला फुसला के कलीसिया में रखूं। आप बोले क्या आप हमारा अपमान करेंगे? नहीं, मैं वो भी नहीं चाहता। मेरा काम है फेथफुली परमेश्वर का वचन प्रचार करना। देखो बहुत से लोग उस माहौल के अधीन है। आज इस चर्च में हम लोग को कहीं भी बिठा दो, हम लोग आराधना कर लेते कि नहीं। ये ट्रेनिंग है ना, ये डिसाइपलशिप है, ये तुमको सिंबल समझाया गया, लाइफ समझाई गई, प्रभु Yeshu के जीवन का मतलब समझाया गया, तब जाके ये ट्रांसफॉर्मेशन है। वर्शिप क्या होती है ये समझाया गया, राइट? तो बोलो हम तो सालों से चर्च में जा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है।
लेकिन जोई तो एक अलग चीज है, राइट? जो उसका शरीर खाता है और जो उसका लहू पीता है, मतलब जो उस सैक्रिफिशियल डेथ, जिसने उस बलिदान पर अपना ईमान डाल दिया और अब वो उसका जीवन उस जीवन में केंद्रित है। तो तुम सोचो 2000 साल पहले क्या फर्क था। 2000 साल पहले वो टेबल एक सेंटर था, आमीन, जहां चर्च यूनाइटेड था, उसमें ही जीवन है। तो फिर उनके लिए ये कोई ऐसे खाली एक रीति तो नहीं है ना, चलो हम आए, आएंगे, रीति है, इस रीति को कर ले। अरे भाई, जब हम इस टेबल में बैठेंगे हमको अपने आप को जांचने पे मजबूर हो जाएंगे कि भाई क्या हम सही में, मेरा जीवन उसमें केंद्रित है, क्या सही में मैं उस पर विश्वास कर रहा हूं, क्या मेरे मन में कोई पाप तो नहीं, क्या मैं उसके लहू को पांव से तो नहीं कुचल रहा, क्या मेरा व्यक्तिगत रिश्ता आज भी उसके साथ है। आधे लोग यहां बैठे, तुम्हारे पत्नी पति जब ठीक हो जाओगे तुम्हारा जीवन ठीक हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। अगर आज ठीक नहीं हुआ कल भी नहीं होगा। तुम्हारे अविश्वासी पति पत्नी तुमको साथ लेके मरेंगे। और मैं बहुत से लोगों को चैलेंज कर रहा हूं, तुम्हारा Faith उस व्यक्ति पे है जिसने अपना जीवन दिया, आमीन। अगर वो प्रेजेंट लाइफ में नहीं दिख रहा तो फ्यूचर में कैसे दिखेगा? यदि आज हम अपना क्रूस उठाकर उसके पीछे नहीं चल रहे तो कल हम कैसे उठा लेंगे? हमको जो करना पड़ेगा आज करना पड़ेगा। आज उद्धार का दिन है। नहीं, बहुत से लोग दुखी रहते ना, हमारे घर में ये विश्वास नहीं करता। तो जब चेले उस, उस टेबल पे इकट्ठा होते हैं, ये क्या साइन का प्रूफ है? मेरी लाइफ उस लाइफ में है, आमीन। मेरा काम है उसका अनुसरण करना, उसको फॉलो करना, उसको ऑनर करना, उससे प्यार करना। और फिर ये गैदरिंग, चर्च की गैदरिंग, ये एक बहुत डिफरेंट गैदरिंग बन जाती है। कई लोगों को लगता है हम बहुत स्ट्रिक्ट हैं, हम नहीं चाहते बाहर वाले आए या ऐसा। तुम, तुम मतलब ही नहीं समझते हो। हम घर का गेट खोलते सारे नेबर्स आके रहने लगे, ये घर नहीं होता है। घर वो होता है जिसमें जो घर के सदस्य होते हैं, जिसमें जोई है वो घर है, आमीन। जिसमें जोई नहीं है वो मेहमान है, घर में इनवाइटेड है, लेकिन घर का सदस्य कौन है? जिसमें जोई है। क्या लोग फर्क समझ रहे हैं? अगर कॉन्फ्रेंस है मतलब क्या विश्वासियों की सभा है, तो लोग बोलते हैं हम अपने अविश्वासी दोस्त को ले, हम बोले उसको समझ क्या आएगा, वो तो गैदरिंग बिलीवर्स की है, राइट? Yeshu बोलते हैं मैं अपनी कलीसिया की स्थापना करूंगा, तो फिर कलीसिया क्या है? This is the family of God. देखो मैं प्लीज चाहता हूं, क्या तुम्हारी इससे पहले ऐसी सोच थी? तो बिना शिक्षाओं के कोई कैसे प्रभु में बढ़ सकता है? बिना परमेश्वर के दासों के जो शिक्षा दे क्यों बढ़ सकता है? आप बोलेंगे सत्य इंपॉर्टेंट नहीं है। सत्य कैसे इंपॉर्टेंट नहीं है? सत्य ही तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। उस सत्य को धारण करने के बाद, जानने के बाद हम झूठ में कैसे जी सकते हैं? उसके लिए तो बहुत कॉम्प्रोमाइज चाहिए, उसके लिए तो जोई छोड़ना पड़ेगा। फिर मेरी फीलिंग ज्यादा इंपॉर्टेंट है, right? You don't know how I am feeling, तुमको नहीं मालूम हम कैसा फील कर रहे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता मैं कैसा फील कर रहा हूँ। फीलिंग्स तो चेंज हो जाएगी बट ट्रुथ नहीं चेंज हो सकता। और विश्वासी जीवन फीलिंग्स पर आधारित नहीं है, विश्वासी जीवन सत्य पर आधारित है। आप मेरी परिस्थिति नहीं समझते तो मेरी कौन समझता है? लेकिन हम समझाना ही नहीं चाहते। ये सत्य इंपॉर्टेंट है, ये सत्य फिर बिलीवर के लाइफ का सेंट्रल पॉइंट हो जाता है। उसकी लाइफ पूरी इसी सत्य पे केंद्रित है। फिर Yeshu का उसके, उसके लिए मरना, उसको मालूम है उसी में जीवन है। देखो सुनो मेरी बात सुनो, इसका मतलब क्या होता है? Yeshu का क्रूस पे मरने का मतलब कि उस क्रूस पे मरने के द्वारा अब उद्धार का रास्ता खुल गया है।
ये वो रोटी है जो स्वर्ग से आई है। आमीन। ये वो जीवित आत्मिक व्यक्ति है जो स्वर्ग से आया। इसका मतलब नंबर वन कि मैं मसीह के उस मृत्यु पर अपने उद्धार के लिए भरोसा करता हूं। तो आप बोलेंगे हम बिलीवर है कि नहीं, कैसे पता करें? मैं बताता हूं। इसका मतलब नंबर वन कि हम अपनी सैल्वेशन के लिए जीसस पे ट्रस्ट करते हैं। आमीन। नंबर टू, कभी तुमने किसी को देखा धूप के नीचे मोमबत्ती जलाते हुए? को कभी देखा तुमने? कभी तुमने धूप के नीचे दिया जलाया? कभी अगर रूम में पूरी लाइट आ रही है तो अंदर की लाइट भी काम करती है। तो मसीह को जो जानता है फिर और किसी पे विश्वास नहीं होता उसका। जो सूरज की रोशनी देख लेता है फिर मोमबत्ती, कैंडल, ट्यूबलाइट कुछ काम नहीं आती। इसका मतलब है कि मेरा ट्रस्ट सिर्फ मसीह पे है, उस परमेश्वर के बेटे पे। वही उसी में जीवन है, वो जीवन मनुष्य की ज्योति है। आमीन। नंबर तीन, इसका मतलब यह है कि अपने प्रेजेंट लाइफ में आज के दिन हम उस पर ट्रस्ट करते हैं, कल की नहीं। मेरे एश्योरेंस का प्रूफ ही है मेरी आज की लाइफ जो उसमें है। आमीन। नंबर चार, ये कोई वो विश्वास नहीं है जो इंटेलेक्चुअल Faith बोलते हैं कि हमको मालूम है जीसस कौन, हमको मालूम है तो क्रॉस पे मरे। नहीं, ये उद्धार देने वाला विश्वास है। आमीन। ये परमेश्वर के मार्ग पर चलाने वाला विश्वास है। ये वो विश्वास है जहां आदमी ने अपना कॉन्फिडेंस उस व्यक्ति में डिपॉजिट कर दिया। अब देखो, इस बात को समझो, उन 2000 साल पहले के विश्वासी के लिए इवेंजलिज्म क्या था, आत्मा जीतना क्या था? चर्च से बाहर जाते थे आत्मा जीतने और वो सारी आत्माएं चर्च में आती थी। मैं अपने कलीसिया की स्थापना करूंगा और नरक के द्वार उसके सामने प्रबल नहीं होंगे। तो क्यों? ये चर्च अब उनका फोकल पॉइंट है, सेंटर पॉइंट है। अब वो टेबल उनका सेंटर पॉइंट है। अब तीन प्रकार के चर्च होते हैं, मैं बताता हूं। पहला चर्च, ये वो चर्च है जहां फोकस है मिरेकल, रोटी और मछली। यहां फोकस क्या है? रोटी और मछली। तो पहले बता दूं ये चर्च भी नहीं है। तो बोले उस चर्च में तो बहुत मिरेकल होते हैं, मिरेकल कर लो, करवा ले, क्रूसेड चलो, अविश्वासी बनो, हम लोग फिर क्रूसेड करेंगे। या प्रार्थना करो, प्रभु बहुत जीवन में काम करते हैं, अद्भुत ढंग से काम करते हैं, चमत्कारी रूप से काम करते हैं। तुम लोग वहां बहुत चमत्कार होते हैं, लेकिन वहां वचन नहीं है, उसको चर्च नहीं बोलते। वो इवेंजलिज्म की कोई जगह हो सकती है, क्योंकि चर्च गिफ्ट्स में नहीं बनता। कई लोगों को इतना प्यार है, उनको लगता है कि परमेश्वर से ज्यादा दयालु हुए हैं, परमेश्वर से ज्यादा स्मार्ट हुए हैं, परमेश्वर से ज्यादा इंटेलिजेंट हुए हैं, तो नए नए तरीके लाते लोगों को बचाने के लिए। तुमको नए तरीके नहीं लगा, तुमको गॉस्पेल मिला प्रीच करने के लिए। ये जो इंसानी तरीके हैं ना, जहां हम लोग मछली पकड़ने की कोशिश करते हैं, लोगों को फंसाने की कोशिश करते हैं विश्वास में, होते तो नहीं हो लोग विश्वासी, बट तुम्हारे पास क्या प्रूफ है वो, वो विश्वासी है, वो चर्च आ रहे हो, यही प्रूफ है। तो मैं तो बोल रहा हूं, अगर तुम चर्च में बैठे हो, तुम प्रभु में तुम्हारा जीवन है, तुम मर जाओगे और नरक जाओगे। चर्च में सेविंग पावर नहीं है, बट सेव्ड लोग चर्च में गैदर करते हैं। इन दोनों बातों में फर्क है। आमीन।
सेव्ड लोग ही असली चर्च है। तो पहला चर्च कौन सा है? ये वो चर्च है जिसका फोकल पॉइंट क्या है? मिरेकल्स। प्रभु कितनी रोटी और मछली खिला सकते हैं। सारा एक्साइटमेंट इसी के अराउंड है, सारा चर्च इसी चीज के अराउंड बिल्ड है। जीसस के हीलिंग पावर, जीसस के डिलीवरेंस के पावर, जीसस के मिरेकल पावर। ये चर्च पहले तो नहीं है। दूसरा चर्च कौन है? ये चर्च में फोकल पॉइंट है सैल्वेशन। और अब मैं बताता हूं हम लोग को इस चर्च से आगे बढ़ना है। मतलब ये चर्च में फोकल पॉइंट क्या है? कि हम उसमें एक नई सृष्टि है। तो ऐसा चर्च बहुत पावरफुली गॉस्पेल सुनाता है, भीड़ बहुत रहती है, लेकिन यहां शिक्षाएं नहीं होती, क्योंकि फोकल पॉइंट है gospel, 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 gospel. मतलब तुम प्रभु को जीवन दो, प्रभु को जीवन दो, प्रभु का लहू, प्रभु का लहू, प्रभु को जीवन दो, प्रभु को जीवन दो, प्रभु का लहू, प्रभु का लहू, राइट? आप ऐसे बहुत से लोग ऐसे चर्च में जाते थे, राइट? तो हमने कुछ प्रभु के ग्रेस टेस्ट किए, कुछ ग्लोरी टेस्ट की, कुछ चीजें टेस्ट की, और वहां, वहां भी बहुत से नामवर वाले ही थे। लेकिन हाँ ठीक है, हम उस माहौल का हिस्सा बने, हमको प्रभु को प्रभु में जीवन है, प्रभु में जीवन है समझ में आया। लेकिन जो तीसरा चर्च, जो चर्च प्रभु Yeshu इस्टेब्लिश कर रहे, यहां फोकस सैल्वेशन खाली नहीं है, यहां फोकस सैल्वेशन से आगे बढ़ के बेटे बेटी होना है, सनशिप, आमीन। और तभी चर्च की एक वैल्यू होती है। देखो, पहला मिरेकल, राइट, दूसरा न्यू बर्थ, तीसरा क्या है? वो जैसा था हम वैसे हो जाएंगे। अब मैं चाहता हूं बहुत ध्यान से सुनो। पहला में फोकस क्या है? मिरेकल। दूसरा का फोकस क्या है? सैल्वेशन। पहला वाला है हीलिंग और मिरेकल क्रूसेड, दूसरा क्या है? Gospel crusade. अब तीसरे का फोकस क्या है? वो जैसा है हम वैसे बन जाएंगे। तो जिस व्यक्ति की आशा रहती है अपने आप को पवित्र रखता है। क्यों? क्योंकि वो जैसा है, वो, वो चाहता नहीं जिस दिन प्रभु Yeshu आए शर्मिंदा हो जाए। तो वो चाहता है कि जब प्रभु आए हम वैसे, तो अपने जीवन को संभाल के रखता है। यही प्रूफ है उस लाइफ का ना। तो अब इस चर्च का फोकस क्या है? हम उसके जैसे बन जाएंगे, सनशिप, डेफिकेशन। मतलब अब हम वो देख रहे हैं जो, इसलिए पौलुस बोलता है ना, तुम्हारे मन की आंख खुल जाए, तुम उस विरासत को समझो, उसके प्रेम की ऊंचाई, लंबाई, चौड़ाई, गहराई को समझो, आमीन। उसके सैल्वेशन के प्लान को समझो जो अनफोल्ड कर रहा है। और प्लान क्या इतना ग्लोरियस है, हमको आज की चिंता के बियॉन्ड दिखता नहीं है। प्लान इतना ग्लोरियस है, परमेश्वर हमको अनंत जीवन तक अपनी महिमा में रखना चाहते हैं, आमीन। जहां वो सारे आंसू मिटा देंगे, हम उसके बेटे बेटी जैसे मसीह Yeshu की विरासत में हिस्सेदारी लेंगे, हम उसकी महिमा को चखेंगे, आमीन। जब सब सारा फोकस प्रेजेंट पे है तो हम इटर्नल लाइफ के बारे में नहीं सोचेंगे, जोई के बारे में नहीं सोचेंगे। सब समय बायोस और सूखे में हमारा माइंड रहेगा। लेकिन मैं चाहता हूं हम लोग जोई पे फोकस रहे कि वो जीवन देना है, वही जीवन मनुष्य की ज्योति है। अब मेरी बात सुनो, अब अगर ये वो चर्च है जहां फोकस सनशिप में, तो ये सारे प्रतीक बहुत सामर्थ्य बन जाते हैं, क्योंकि ये प्रतीक है कि इस मृत्यु पर मेरा भरोसा, और ये प्रतीक है जैसा वो महिमा में एक दिन हम वो उसको वैसे ही देखेंगे, हम उसके जैसे हो जाएंगे, आमीन। अब बताओ, हम लोग अब जब इस टेबल पे गैदर होंगे, इसका मतलब कितना ब्यूटीफुल है, आमीन। ये कितना पावरफुल है, राइट। ये हम लोग की लाइफ का सेंटर होना चाहिए। तुमको प्रभु के दिन का सम्मान नहीं है, तुमको फेलोशिप का ऑनर नहीं है, तुमको वर्ड का ऑनर नहीं है, तुम प्रभु की चीजों को तुच्छ लेते हो। मैं बोलता हूं 2000 साल पहले देखे ऐसे बिलीवर्स नहीं होते थे, राइट।
अलग अलग प्रकार के डॉक्ट्रिन, अलग अलग प्रकार के वो, बहुत से लोग सेवा में आगे जो सेवा के लिए बुलाए गए नहीं, बहुत से लोग हैं जिनको खुद भी मालूम नहीं गॉस्पेल क्या है। बट चर्च क्या होता है? हम लोग की लाइफ का सेंटर पॉइंट है जीसस, चर्च, और फिर आ जाते हैं हम लोग उस टेबल पे, राइट? क्योंकि अब फोकस है सनशिप पे, अब फोकस है बेटे और बेटी बनने में, अब फोकस है उस ग्लोरी पे जिसके हम लोग इटर्नली जिसमें जिसकी हिस्सेदारी करेंगे। आमीन। तब ये एक पावरफुल टेबल बन जाती है, द लॉर्ड्स टेबल। आमीन। प्रभु भोज, जो इस रोटी से खाता है। तुम विश्वास नहीं करो, तुमको कम्युनियन दे दे तो तुम क्या स्वर्ग चले जाओगे? नहीं, क्योंकि ये लिटरल नहीं है। अगर लिटरल होता तो तुम इसी को खा के स्वर्ग चले जाते, बट ये लिटरल नहीं है, ये सिंबल है, और ये सिंबल बहुत पावरफुल है। ये हम लोग की लाइफ का सेंटर होना चाहिए कि उसके कारण वो जीवन हम में है। तो तुम बोलोगे हम प्रभु में हैं, अब प्रभु में हैं और तुमको प्रभु की कलीसिया का सम्मान नहीं है, प्रभु की मेज का सम्मान नहीं है, उस नए जीवन का सम्मान नहीं है, प्रभु के लोगों का सम्मान नहीं है। तुम बोलते हो हमें अभिषेक है, नहीं चाहिए ऐसा अभिषेक। वो चर्च नंबर वन और टू में चलता है ऐसा अभिषेक। Church number three is a family of God. Amen. ये तीसरी कलीसिया कौन सी है? ये परमेश्वर का परिवार है। आमीन। ये वो जगह है जहां महिमा अब प्रकट हो रही है। अब ये सेंटर बन गया, राइट? तो हम बोलेंगे चर्च हॉस्पिटल है पापियों का। नहीं नहीं, ये ट्रेनिंग ग्राउंड है सेंट्स का। अब ये जीने का तरीका है। हम लोग चर्च जाते नहीं, हम लोग चर्च हैं, हम इकट्ठा होकर उसकी आराधना करते हैं। आमीन। हम एक साथ मिलके उस ग्रेस को सेलिब्रेट करते हैं। ये चिन्ह हमारे लिए सामर्थी हैं, क्योंकि हम समझते हैं कि इसी सैक्रिफिशियल डेथ पे हम लोग की लाइफ इस्टेब्लिश है और मेरे लाइफ का प्रेजेंट ट्रस्ट मसीह Yeshu में है। आमीन। और फिर हम उस कमांड का मतलब समझते हैं कि जब तुम इकट्ठा हो मेरी याद में किया करो। अगर हम कहते हैं कि हमने अपना जीवन उसको दिया है, क्या आज वर्तमान में हमारा पूरा भरोसा उस पर है? क्या हम सही में समझते हैं प्रभु Yeshu ने हमारे लिए क्या कर दिया? लोग क्रूस उमर के हमको बचाने के, किस चीज से बचाने के लिए? तुमको क्या माला माल करने के लिए? तुम अभी तक मिरेकल खोज रहे हो, लॉटरी का नंबर खोज रहे हो, तुमको माला माल करने के लिए कि जैसा वो है वैसे तुम बन जाओ, ग्लोरी का हिस्सा तुम भी बनो। आमीन। तो क्या जो मैं बोलता हूं कि मैं उसे विश्वास करता हूं, क्या क्या मैं अपनी प्रेजेंट लाइफ में वर्तमान जीवन पर उस पर ट्रस्ट कर रहा हूं? क्या मैं समझता हूं प्रभु Yeshu ने मेरे लिए क्या किया है, उसका क्या मतलब है? क्या मेरी आंखें उस पर रहती है और क्या मैं उसके घर में सदा रहूंगा? मैंने प्रभु से ही मांगा, मेरी यही अभिलाषा रही कि मैं जीवन भर परमेश्वर के मंदिर में निवास करूं।